Hello guys welcome back to my YouTube channel so guys कैसे हो आप सब? सो, आप लोग हमेशा ही क्वेश्चन शायद आपके दिमाग में होगा कि आप कितने टाइम में इंग्लिश सीख सकते हो। How long will it take का time in English so guys मैं आपको बता दूँ कि आप बहुत ही जल्दी से इंग्लिश सीख सकते हो अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो। So so guys let's go start करते हैं हम लोग आज की वीडियो। सो फर्स्ट सेंटेंस है what do you want what do you want तुम चाहते क्या हो? तुम चाहते क्या हो? What do you want तुम क्या चाहते हो? What do you want तुम क्या चाहते हो? सो गाइस मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप लोग मेरे साथ रिवीजन ज़रूर करें। वीडियो मेरे को थोड़ा सा पोज़ कर लें और पोज़ करने के बाद जैसे मैं आप आपको सिखाती हूँ, बोलती हूँ, आप थोड़ा थोड़ा वैसे बोलने की कोशिश करें और आप आसानी से इंग्लिश सीख सकते हो, ठीक है? सो नेक्स्ट है हमारा सेंटेंस, देखते हैं आगे कौन सा है। What do you need? What do you need? What do you need? कौन सा सेंटेंस है हमारा? What do you need? पहले आप स्लोली बोलें व्हाट डू यू नीड और फिर आप स्पीड से बोलें, थोड़ा थोड़ा स्पीड अपनी बढ़ाएं। What do you need, what do you need, what do you need ऐसे बोलें, ठीक है। So what do you need, तुम्हें क्या चाहिए। What do you need. Let's eat something, let's eat something. पहले आप थोड़ा सा छोटा वाला बोलें, लेट्स बोलें। पहले आप लोग लेट्स बोलें, फिर ईट बोलें, फिर समथिंग बोलें और फिर उसको पूरा बोलें। Let's eat something, let's eat something, let's eat something. चल कुछ खाते हैं, चल कुछ खाते हैं। Let's eat something, चल कुछ खाते हैं। सो, ये वाला भी डेली यूज़ ही होता है सेंटेंस, ठीक है। हम किसी को भी पूछ सकते हैं, चलो कुछ खाते हैं। He may be sleeping, he may be sleeping. So पहले हम लोग क्या बोलेंगे? He may, he may be sleeping, he may be sleeping. So पहले आधा सेंटेंस बोलें, ही मे बी, फिर स्लीपिंग, ठीक है। सो इस तरह से आप लोग अपनी स्पीड बढ़ाएं, ही मे बी स्लीपिंग, ठीक है।
He may be sleeping. वो शायद सो रहा होगा। वो शायद सो रहा होगा। वो शायद सो रहा होगा। He may be sleeping. He may be sleeping. So guys, पहले स्लोली बोलें और फिर आप तेज़ बोलने की कोशिश करें, ठीक है। I have never meet him before. जैसे मैं बोलती हूँ I have never, पहले आधा बोलें, meet him before. I have never meet him before. I have never meet him before. I have never meet him before. मैं उससे पहले कभी नहीं मिला हूँ। सो, इसका क्या सेंटेंस बनेगा? मैं उससे पहले कभी नहीं मिला हूँ। I have never meet him before. I have never meet him before. Next है <clears throat> हार्ड वर्क पेस। ये तो छोटा सा सेंटेंस है, हार्ड वर्क पेस। सो अगर आपको छोटा बोलने में भी दिक्कत आ रही है तो पहले आप बोलें हार्ड, फिर बोले वर्क, फिर बोले पेस, ठीक है। सो क्या सेंटेंस बनेगा? Hard work pays. Hard work pays. So इसको रोज़ रिवीजन करें डेली, ठीक है। तो थोड़ा सा आप स्लोली स्लोली बोलते बोलते तेज़ तेज़ बोलें, ठीक है। हार्ड वर्क पेस, मेहनत का फल मीठा होता है। सो, हमारे बड़े लोग भी कहते हैं ना, हार्ड वर्क पेस, मेहनत का फल बहुत मीठा होता है, ठीक है। सो, इसका क्या बनेगा? Hard work pays. Hard work pays, hard work pays. So next है I wish, पहले बोले I wish, फिर बोले I could और फिर फिर बोले meet you. I wish I could meet you. I wish I could meet you. और फिर आप लोग तेज़ बोलें I wish I could meet you. I wish I could meet you. काश मैं तुमसे मिल सकता। काश मैं तुमसे मिल सकता। सो स्लोली बोलते बोलते तेज़ बोलें, ठीक है। I wish I could meet you. I wish I could meet you. I wish I could meet you. I could I wish I could meet you. So इस तरह से आप सेंटेंस बोलने की प्रैक्टिस करें। सो नेक्स्ट है I wish I had a car.
पहले बोलें आई विश, फिर बोलें आई हैड अ कार, ठीक है। सो स्लो बोलते बोलते तेज़ बोलें। I wish I had a car, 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 I wish I had a car. काश मेरे पास एक कार होती। सो इसका क्या बनेगा? काश मेरे पास एक कार होती। I wish I had a car, I wish I had a car. So next देखते हैं कौन सा सेंटेंस है। नेक्स्ट है वाई डिड नॉट यू, पहले बोलें वाई डिड नॉट यू, ठीक है। Why did not you tell me early, why did not you tell me early. तूने पहले क्यों नहीं बताया, तूने पहले क्यों नहीं बताया, ठीक है। तूने पहले क्यों नहीं बताया, ये भी डेली यूज़ होता है हमारा सेंटेंस। सो गाइस मैं आपको बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर, सो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो नेक्स्ट है how is his health now, how is his health now. So पहले बोले हाउ इज़ हिज, फिर उसके बाद बोले हेल्थ नाउ। सो क्या सेंटेंस बनेगा पूरा? How is his health now, how is his health now. So इस तरह से आप लोग तेज़ी से बोलना स्टार्ट करें, ठीक है। धीरे धीरे बोलें, सो आपको इंग्लिश आ जाएगी, बहुत ही जल्द आ जाएगी। सो स्लोली स्लोली बोलते बोलते आप लोग तेज़ तेज़ बोलना स्टार्ट करें, ठीक है। तो इसका मैं क्या बनेगा? उसकी तबीयत कैसी है अब। <clears throat> सॉरी गाइस, उसकी तबीयत कैसी है अब। How is his health now, how is his health now. उसकी तबीयत कैसी है अब। नेक्स्ट है can you meet me right now. पहले स्लो बोलें कैन यू मीट मी, पहले इतना बोलें कैन यू मीट मी और उसके बाद बोलें राइट नाउ, ठीक है, right now. Can you meet me right now.
Can you meet me right now अभी मिल सकते हो क्या? सो, इसका क्या बनेगा? Can you meet me right now अभी मिल सकते हो क्या? Can you meet me right now इसको स्लोली स्लोली बोलते बोलते तेज़ तेज़ बोलें। Can you meet me right now इस तरह से, ठीक है? सो नेक्स्ट देखते हैं। Have you gone mad पहले क्या बोलें? हैव यू फिर बोलें गॉन मैड फिर पूरा बोलें हैव यू गॉन मैड और फिर तेज़ी से बोलें have you gone mad have you gone mad तुम पागल हो गए हो क्या? तुम पागल हो गए हो क्या? Have you gone mad have you gone mad तुम पागल हो गए हो क्या? Have you gone mad so guys please अगर मेरे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बोलें, ठीक है? अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.